हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो में बच्चों हम सॉल्व करेंगे एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका के अंतर्गत कक्षा आपका छठवीं का जो बच्चों विषय है हिंदी। हिंदी के अंतर्गत देखिए आपका देखिए पार्ट बारह है डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा। तो बच्चों इस अध्याय के सभी प्रश्नों के उत्तर हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। साथ ही इससे पहले के सभी अध्याय के सॉल्यूशन, साथ ही सभी कक्षा छठवीं के सभी विषयों का बच्चों पूरा पूरा सॉल्यूशन चैनल पर अपलोड हो चुका है। यदि आपने नहीं देखा, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको सभी जो है विषयों के सॉल्यूशन प्रोवाइड करवा दिए गए हैं। वहाँ लिंक पर जो आप क्लिक करके सारी प्लेलिस्ट खोल सकते हैं और आंसर सीक्वेंस से पूरे पूरे कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो शुरू कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न है। पहला प्रश्न है बच्चों, Tata Institute of Fundamental Research नामक संस्था की स्थापना क्यों की गई? तो उत्तर लिखना आपको बच्चों, अणुशक्ति का रचनात्मक प्रयोग करने के लिए Tata Institute of Fundamental Research नामक संस्था की स्थापना की गई। ये आपके जो पहले प्रश्न का आपको उत्तर लिख देना है। वीडियो को रोककर बच्चों उत्तर लिखते जाना है। दूसरा प्रश्न देखिए, अणु शब्द का अर्थ लिखिए। अब अणु शब्द का आपको अर्थ लिखना है तो दो या दो से अधिक परमाणु से मिलकर बनी संरचना अणु कहलाती है। आपको जो उत्तर में लिख देना है दूसरे प्रश्न का उत्तर। तीसरा प्रश्न है, सुगंध शब्द इस प्रकार के जो सुधन गंध बराबर सुगंध, इसी प्रकार उपसर्ग का प्रयोग कर दो नवीन शब्द आपको बनाइए कहा गया है। उत्तर लिखना देखिए, सुधन राग बराबर सुराग, सुधन गम बराबर सुगम। इस प्रकार आपको तीसरे प्रश्न का बच्चों उत्तर लिख देना है, इसका सही उत्तर है। इसके बाद देखिए चौथा प्रश्न है बच्चों की डॉक्टर भाभा को संगीत से विशेष लगाव कैसे हुआ था? तो उत्तर लिखना है आपको, डॉक्टर भाभा को बचपन में उनके पिताजी ने ग्रामोफोन लेकर दिया, जिसे सुनकर उन्हें संगीत से विशेष लगाव हुआ था। ये आपके चौथे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए आपका पांचवा प्रश्न की पाठ के अनुसार भारत में वैज्ञानिक प्रगति का मार्ग किस प्रकार खुल गया था? तो उत्तर लिखना बच्चों, ट्राम्बे का अणुशक्ति केंद्र उनकी एक महान कृति है जिसके निर्माण से भारत में वैज्ञानिक प्रगति का मार्ग खुल गया है। जो डॉक्टर भाभा ने जो है ट्राम्बे का अणुशक्ति केंद्र उनकी जो महान कृति बनाई थी, उससे जो है निर्माण भारत में जो है प्रगति, वैज्ञानिक प्रगति का जो मार्ग खुल गया है। ये आपको उसका उत्तर लिख देना है पांचवें प्रश्न का बच्चों। इसके बाद देखिए छठवां प्रश्न कि डॉक्टर भाभा की एकमात्र इच्छा क्या थी, क्या इच्छा थी? तो उत्तर लिखना आपको देखिए, डॉक्टर भाभा की एकमात्र इच्छा यह थी कि वह भारतीय विज्ञान के क्षेत्र में आगे बढ़े। इसका आपके छठवें प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बच्चों। देखिए इसके बाद दीर्घोत्तरीय प्रश्न है आपका कि डॉक्टर भाभा वैज्ञानिक होने के साथ साथ एक कला प्रेमी भी थे, पाठ के आधार पर अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर लिखना बच्चों, डॉक्टर भाभा भारत के एक प्रमुख वैज्ञानिक और स्वस्पर्धा थे जिन्हों जिन्होंने भारत के परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम की कल्पना की थी। उन्होंने मुट्ठी भर वैज्ञानिकों की सहायता से उन्नीस सौ चौवालीस में नाभिकीय ऊर्जा पर अनुसंधान आरंभ किया। इसके साथ साथ डॉक्टर भाभा वैज्ञानिक क्षेत्र के अलावा कला क्षेत्र के नृत्य में नृत्य और चित्रकला में भी जो अभिरुचि रखते थे। वैज्ञानिक होने के साथ साथ तो नृत्य में और चित्रकला में भी रुचि रखते थे। आपको जो सातवें प्रश्न का बच्चों पूरा उत्तर ये लिख देना है, इसका सही उत्तर है।
इसके बाद देखिए आपका मूल्यांकन नौ है बच्चों, जिसमें आपको क्या बोला गया है इसमें कि अति लघुत्तरी प्रश्न है, आठवां प्रश्न है, ई प्रत्यय लगाकर दो शब्द आपको लिखिए बोला गया है। ई प्रत्यय लगाना है आपको, मतलब प्रत्यय मतलब पीछे लगने वाले वाक्यांश होते हैं। तो देखिए पहला आपको लिखना राष्ट्रधन ई बराबर राष्ट्रीय, मानव धन ई बराबर मानवीय। इस प्रकार आपको बच्चों दो शब्द बना लेने, आपका उत्तर हो जाएगा आठवें प्रश्न का। इसके बाद देखिए नौवां प्रश्न है कि 24 जनवरी 1966 को डॉक्टर भाभा के साथ हुए इस हादसे को आपको वर्णन करना है। उत्तर लिखना है बच्चों, 24 जनवरी 1966 को भारतीय विमान सेना का कंचनजंगा विमान मुंबई से जिनोवा जाते समय माउंट ब्लॉक नामक पर्वत से टकराकर क्रैश हो गया, जिसमें डॉक्टर भाभा की मौत हो गई। ये आपका 24 जनवरी 1966 को डॉक्टर भाभा की मौत हुई थी विमान क्रैश से। ये आपका उत्तर हो जाएगा नब्बे प्रश्न का। इसके बाद देखिए आपका दसवां प्रश्न है कि अणुशक्ति के बारे में डॉक्टर भाभा के विचार लिखिए। उत्तर लिखना था कि डॉक्टर भाभा अणुशक्ति से अणुबम बनाने के पक्ष में नहीं थे। अणुबम से लाखों लोगों की जान चली जाती है, इसलिए वे अणुशक्तियों का प्रयोग शांति व रचनात्मक कार्यों के लिए करना चाहते थे। ये आपके जो दसवें प्रश्न का बच्चों उत्तर हो जाएगा। ये आपको जो पूरा लिख लेना है, इसका राइट आंसर है। तो वीडियो रोकिए बच्चों, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप इसका उत्तर लिख लीजिए। इसके बाद देखिए हम आगे बढ़ेंगे तो आगे आपका देखिए नेक्स्ट लेसन है बच्चों बसंत, पार्ट तेरह बसंत है। ये वाला पार्ट बच्चों हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। अभी की वीडियो में फिलहाल इतना ही। आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और देखिए आपके सभी इससे पहले के अध्याय और कक्षा छठवीं के सभी विषयों का सॉल्यूशन बच्चों चैनल पर अपलोड हो चुका है।